दोस्तों, सीमा हैदर पर दो दिन बाद टूटने वाला है दुखों का पहाड़, यानी कि कहर टूटने वाला है सीमा हैदर पर। आप लोग देख रहे हैं सीमा हैदर लगातार कानून का वायलेशन कर रही है, कानून तोड़ रही है, लगातार तोड़ रही है, कानून का उल्लंघन कर रही है और लगातार सोशल मीडिया उसका बंद करने का जो आदेश कोर्ट से हो चुका है उसका वायलेशन लगातार कर रही है। और आज आपको बता दूं, दो दिन बाद कुछ ऐसा होने वाला है कि उसके पैरों तले जमीन फटकर वो जमीन पर समाने वाली है, यानी कि आसमान भी फटकर वो आसमान में समा सकती है और वो कहर सीमा हैदर पर बहुत बुरी तरीके से टूटने वाला है। आज मुझे बहुत सारे भाई बहनों ने कमेंट किया और बहुत सारे लोगों ने मुझसे लाइव में भी सवाल पूछा कि भाई ये क्यों नहीं मान रही है, आखिर इसके पीछे किसका हाथ है? क्या इसके पीछे सरकार का हाथ है? क्या इसके पीछे राजनीतिक दलों का हाथ है? क्यों ये इतना ज्यादा ढीठपंथी दिखा रही है? क्यों लगातार हमारे कानून को तोड़ रही है? आखिर इसके अंदर डर क्यों नहीं है? इतना बड़ा क्राइम करने के बाद इसके अंदर कोई खौफ नजर नहीं आता। तो सबका जवाब दूंगी। सबसे पहले आपको बता दूं, दो दिन बाद इस पर कौन सा कहर और क्यों टूटने वाला है, क्योंकि आप लोग इस केस से जुड़े हो, आपकी भावनाएं जुड़ी है, आप तक हर सवाल पहुंचाना, हर जवाब देना हमारा फर्ज बनता है जो हमें पता चलता है। तो दोस्तों, ये केस इतना सरदर्दी बन चुका है लोगों के लिए और ये लगातार momin Malik सर को टारगेट करके, उनसे पर्सनल अटैक करके, बदतमीजियां करके, उनको वार्न करने के बाद ये नहीं मान रही है। momin Malik सर ने इसको लास्ट वार्निंग दी थी इसका सोशल अकाउंट बंद करने के ऑर्डर आने के बाद कि ये इस तरीके की हरकतें ना करें। उसके बाद लप्पू का पूरा खानदान मिलकर दोबारा ये हरकतें करा। फिर दोबारा momin Malik सर ने कल लास्ट वार्निंग दी थी कि भैया मैं एक बार और मौका दे रहा हूँ, फिर कल के दिन ये मत कहना कि मेरे पूरे परिवार, मेरी भाभी, मेरी बहन, मेरी माँ, सबको जेल के चक्कर काटने पड़े, कोर्ट के चक्कर काटने पड़े। इन्होंने कानून का वायलेशन करते हुए उन चीज़ों को नहीं माना, फिर से ये बदतमीजी में उतर गए। लप्पू की बहन, माँ, भाभी यानी कि बबीता रानी, जिसकी लोग तारीफें करते हैं, जिसके लिए लोग हमसे कहते हैं हमारे भारत की औरत को, महिला को आप ऐसा बोल रही हो, तो आप सोशल मीडिया पे इसकी गंदगी देखिए, ये किस तरीके से वायलेशन कर रही है। और आपको बता दूं क्यों दो दिन बाद ये तमाशा होने वाला। अभी ये वायलेशन कर रही है। momin Malik सर ने कहा था हद से ज्यादा जाएंगी, इससे भी नीचे गिरेंगी, इसकी हद जहाँ पे खत्म हो जाती है वहां तक गिरेंगी, वहां तक ये गिर चुकी है। अब ये इसलिए सोशल मीडिया पे वायलेशन कर रही है भैया, क्योंकि कोर्ट का जो ऑर्डर मोबिन सर को मिला है अभी तक वो ऑर्डर हाथ में नहीं मिला है। यानी कि आज ही वीडियो बना रही हूँ, शनिवार है और कल इतवार है, दो दिन कोर्ट बंद रहता है। और कोर्ट का ऑर्डर आते ही जैसे ही momin Malik सर यूट्यूब को भेजेंगे और थाने में कोतवाल जो इस केस को डील कर रहा है उसको देंगे। उसके बाद अगर ये वायलेशन करती है, कोर्ट का ऑर्डर को फॉलो नहीं करती है, उसके बाद इसको अरेस्ट किया जाएगा, यानी कि ये गिरफ्तार हो जाएगी और इसको छः महीने की जेल तुरंत होगी। उसके बाद इसका बेल भी नहीं हो पाएगा। यह है पहला। और दूसरी बात, आपने जो हमसे सवाल किए थे कि क्यों क्यों नहीं ये मान रही है आ, कानून को, क्या इसके पीछे राजनीतिक दलों का हाथ है या इसके पीछे किसी बड़ी हस्ती का हाथ है? सबसे पहले बता दूं, राजनीतिक दलों का हाथ इसके पीछे बिल्कुल भी नहीं हो सकता। ये मैं भी अपने अनुभवों से कह रही हूँ और momin Malik सर ने भी इसको क्लियर कर दिया है कि इसको राजनीतिक कोई भी सपोर्ट नहीं है। जिन लोगों के सवाल हैं इंडिया और पाकिस्तान से, आप लोगों को क्लियर कर दूं, इसको किसी भी राजनीतिक दल का सपोर्ट नहीं है। क्योंकि जैसे योगी जी मोदी जी की फोटो लगा के देशों में जो हमारे दो देशों के बीच में विद्रोह पैदा करना चाहती, हिंदू मुस्लिम करना चाहती, तमाम चीज़ें करना चाहती हैं, उसके बावजूद भी इसको कोई राजनीतिक सपोर्ट नहीं है। और दूसरी बात, जब मामला कोर्ट में चलता है तो मैं कई बार बता चुकी, फिर से एक बार बता रही हूँ, जब मामला कोर्ट में होता है तो कोई भी राजनीतिक दल और कोई भी सरकार उस पर दबाव नहीं बना सकता, उस चीज़ को नहीं रोक सकता। हमारा सर्वप्रथम और अंतिम फैसला माननीय अदालत का होता है, वो सभी को मान्य होता है। और जो लोग कह रहे हैं कि इसको बड़ी हस्ती का हाथ है, तो हो सकता है इसको आर्थिक सपोर्ट हो, इसके अकाउंट चेक होंगे, सारी जांचें होंगी, कहाँ कहाँ से इसे फंडिंग आ रही है, किस किस के नाम से आ रही है, इसने जो क्यू आर कोड लगाया था या जो इसकी यूट्यूब पेमेंट है किसके नाम से आ रही है और क्यों इतना ये एटीट्यूड दिखा रही है, आखिर इसके अंदर का फ्रस्ट्रेशन इतना ज़्यादा हावी क्यों है, ये सब चीज़ें आ जाएंगी जांच के बाद। और जो लोग कह रहे हैं कि अगर इसके बाद भी नहीं मानी, तो मैं आपको बता दूं, अगर किसी थाने में मामला आता है, जिस अधिकारी के अंतर्गत आता है, अगर वो इस पर संज्ञान नहीं लेता, एक्शन नहीं लेता है, तो उसको कोर्ट में जवाब देना पड़ेगा। यानी momin Malik सर ने भी कहा था, पार्टी बनाया हमने, वहाँ के एस एच ओ, वो जो भी है कोतवाल एस एच ओ, उनको पार्टी बनाया, तो मतलब कोर्ट में उन्हें जवाब तलब देना पड़ेगा कि क्यों नहीं एक इनलीगल महिला को जब कोर्ट ने ऑर्डर कर दिए हैं तो फिर क्यों क्यों नहीं उसको रोका जा रहा है। तो इसके लिए वो एस एच ओ जिम्मेदार होंगे, इसलिए उनको एक्शन लेना पड़ेगा। तो दोस्तों, सबसे पहले सोमवार के दिन इस पर एक्शन हो जाएगा। अगर ये दो दिन और वायलेशन कर रही है, मंडे को अगर ऐसा कुछ करती है, कोर्ट के ऑर्डर आ जाते हैं, कोर्ट यूट्यूब और थाने में अगर ये ऑर्डर पहुंच जाते हैं, उसके बाद अगर ये कुछ भी करती है, कुछ भी, तो इसको अरेस्ट कर लिया जाएगा। इसलिए आप तसल्ली रखिए, क्योंकि भाई हमें अपनी अदालतों पर भरोसा है। रही बात ये जिस तरीके की भद्दी और गंदी हरकतें कर रही है, तो इसका जो मानसिकता है, ये जो गंदी औरत है, इतनी गंदी महिला औरत है, ये अपनी मानसिकता को बिल्कुल भी नहीं छोड़ेगी। साथ में लप्पू का पूरा खानदान इसके साथ नपने वाला है, सब जेल जाएंगे, क्योंकि ये लगातार कानून का वायलेशन कर रहे हैं, एक अवैध घुसपैठी को बढ़ावा दे रहे हैं, उस महिला को जबरदस्ती अपने घर में रोके पड़े हैं, जबकि वो महिला बेल में है, उसको कोई अधिकार नहीं है किसी भी प्रकार का वो हमारे कानून का वायलेशन करे, लेकिन वो लगातार कर रही है। उसका वायलेशन करने का सबसे बड़ा जो भी हाथ है इन लोगों को जाता है। लप्पू जिस तरीके से बदतमीजी करता है, दारू पीकर, लगातार शराब पी के सोशल मीडिया पे अपनी जो गंदगी फैला रहा है। अरे हम कहते हैं अगर तुझे इतना ही हो तो सामने आओ, लाइव में बात करो। इसकी जो पाकिस्तानी बहन है रीमा, उसको इसने ऐसी धमकियां दी, वो दोबारा सोशल मीडिया पे आई ही नहीं। और उसके पीछे क्या कारण है, पाकिस्तान से इसका क्या, किस मकसद से यहाँ आई है, अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। क्योंकि ये महिला चाहे किसी भी मकसद से आई, इसका मकसद बड़ा ही, अब क्या कहूँ, कह नहीं सकती हूँ। इसका जो मकसद है वो बहुत प्लांटेड है, बिल्कुल प्लान्ड होके आई है, वहां से फुल प्री प्लान करके आई है। इसका मकसद ही कुछ ऐसा है, वरना इस तरीके का जो लगातार हमारे देश के वकील की बेइज्जती कराने की कोशिश करती है, जबकि उसे पता है जब ये अनपढ़ गवार जाहिल इस तरीके की महिला, इसकी उससे किसी को फर्क नहीं पड़ता पढ़े लिखे लोगों को, क्योंकि पढ़े लिखे लोग जो होते हैं एक बार कहेंगे आपसे, दो बार कहेंगे, जब उनको आपकी मानसिकता पता चल जाएगी तो कानूनी तरीके से आपको तोड़ देंगे, अंदर खाने आपको पता भी नहीं चलेगा। और दूसरा सवाल आता है, कहाँ गया इसका भाई ए पी सिंह? कोई स्क्रिप्ट लिख के नहीं दे रहा आजकल, और इसके उसमें कोई बयान नहीं आ रहे। हाथरस वाले मामले में उलझे पड़े बाबा जी, वहां कूद गए, क्योंकि उनको पता है भैया अब तो ये जेल जाने वाली है, इस पे शिकंजे कस चुके हैं, और आखिर भारत का वकील है ना। और मैंने सुना है कि ये फोन करती है लगातार ए पी सिंह को, और ए पी सिंह इसका फोन नहीं उठाता है। ये वहां का गुस्सा यहाँ सोशल मीडिया पे निकालती है, ये momin Malik सर पर निकालती है, उन यूट्यूबरों पर निकालती है जो इसके विरोध में खड़े हैं। और इसको पता होना चाहिए भारत में सब लोग इसके विरोध में हैं। भीख मांगने के लिए भारत से मांगती है, आंखें दिखाने के लिए भारत के लोगों को दिखाती है। और ये इसने अपने मुल्क को जब पाकिस्तान को नहीं बख्शा तो भारत को क्या बख्शेगी। और कल ये भारत से निकलने के बाद वही गंदगी भारत के खिलाफ करेगी। सनातन के आड़ पर, सनातन के नाम पर, योगी मोदी जी के नाम पर जो ये नारे लगाती है, किसने अधिकार दिया तुझे ये सब करने का? अगर भारत की पब्लिक जाग गई या भारत की पब्लिक को थोड़ा सा भी आदेश मिल गया कहीं से, तेरी बोटी बोटी नहीं बचेगी बेटी, तेरी हड्डियों का ढांचा रह जाएगा, याद रख लेना, तेरी शक्ल बिगड़ जाएगी, अपने आप को शीशे में देखने के काबिल नहीं रहेगी। जिस तरीके से तू सोशल मीडिया में कहती मेरे देवर मुझे अच्छे कमेंट आते हैं, तो तुझे कुत्ता भी नहीं पूछता, कुत्ता भी। तेरी औकात दो कौड़ी की है।
तो दोस्तों, ये इनलीगल घुसपैठी गंदी महिला जो हमारे देश में आकर घुस गई है, इसको किसी भी हाल में यहाँ से लात मारकर जलील कर कर बुरी तरीके से भारत से उठाकर फेंकना बहुत ज़रूरी हो गया। इसकी वजह से हमारी आने वाली नस्लों पर असर पड़ेगा, क्योंकि ये हमारी भारतीय संस्कृति को गंदा कर रही है, हमारी सामाजिक छवि को गंदा कर रही है। इसको जड़ से उखाड़ फेंकना बहुत ज़रूरी है। जो भी इस महिला को सपोर्ट कर रहा है, इसके जितने भी सपोर्टर हैं, उन सब की वाट लगने वाली है। एक एक करके momin Malik सर ने सब पर अपना शिकंजा कस चुका है। कानूनी लड़ाई पूरी हो चुकी है, कानूनी प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। अब ज़रूरत है कि इस पर वो समय आने का आप लोग इंतजार करिए। बहुत जल्दी इसका जो फ्रस्ट्रेशन है पेट का वो तो निकल चुका है बाहर, और कुछ निकलेगा अभी दो ए, दो तीन चार दिन को इसको करने दीजिए। उसके बाद जब कानून का डंडा बजेगा, पुलिस उसको चोटी पकड़ के रगड़ते हुए थाने में, उस जेल में ठूसेगी, तिहाड़ जेल में या जो भी जेल होगा, तड़ी पार या काना काला पानी का जो भी क्रिमिनल को सजा मिलती है, उस जेल में जब इसे ले जाएगी, वहां जाने के बाद इसको उसके बाद पता चलेगा क्या होता है वायलेशन, क्या होता है कानून तोड़ना, क्या होता है लोगों के जज्बातों से खेलना, इसको सब वहाँ पे याद आ जाएगा। तो दोस्तों, हमारा पूरा भारत देश आज इसके खिलाफ खड़ा है और हम हिंदुस्तानी होने के नाते हमारा फर्ज बनता है कि अपने देश में आई गंदगी को उठाकर बाहर फेंकने में हमें momin Malik सर के साथ कंधे से कंधा मिला के खड़े रहना, उनके हर फैसले में उनके साथ रहना है और कानूनी लड़ाई में उनके साथ रहना है। तो जो लोग गलत गालियां दे रहे थे उन पे शिकंजा कस चुका है। सीमा हैदर के सपोर्टर जितने थे वो सब नप चुके हैं। अब भगवान बचाए उनको, कैसे बचाएंगे? इनके राधा कृष्ण जी बचा लें, योगी मोदी जी बचा लें, क्योंकि हमें तो भरोसा भैया अपने माननीय अदालतों पर, क्योंकि हमारे अदालत कभी भी गलत निर्णय नहीं करते। तो thank you so much दोस्तों, मैं मंजू विश्वकर्मा हल्द्वानी उत्तराखंड से छोटी सी समाज सेवा को अपने वीडियो के माध्यम से हमेशा सच सामने लाने की कोशिश करती हूँ। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट करें। नेक्स्ट टाइम मेरा वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को करें subscribe. Thank you so much, दिल से धन्यवाद। Okay, thank you.